नमस्कार दोस्तों, stock Market Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की कंपनी की शुरुआत हम कंपनी के फाइनेंशियल डेटा से करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। इस कंपनी की क्वार्टरली एंड ईयरली दोनों ही रिवेन्यू डेटा को देखा जाए तो कंपनी का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, कहीं बुरा नज़र नहीं आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी की क्वार्टरली सेल्स भी आप देख सकते हैं फिगर के साथ, तो कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। एंड वहीं ईयरली सेल्स ग्रोथ भी देखा जाए तो ईयरली बेस पर भी कंपनी का सेल्स रिवेन्यू देख सकते हैं। 2017 में 305 करोड़ की सेल्स थी एंड एट प्रेजेंट 2021 की बात करें तो 550 करोड़ तक इनकी सेल्स जनरेट होते हुए देखने को मिल रही है। वहीं बात करें नेट प्रॉफिट की तो 19 करोड़ का नेट प्रॉफिट 2017 में था एंड 2021 तक यह 53 करोड़ तक हो चुका है। तो दोनों ही केस में अच्छी सेल्स और रिवेन्यू जनरेट हो रही है एंड साथ ही नेट प्रॉफिट भी ठीक ठाक है। तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ की बात की जाए तो कंपनी का वन ईयर का सेल्स ग्रोथ देखने को मिलता है 18% के तकरीबन, थ्री ईयर्स में 15.61% एंड फाइव ईयर में 10.28% का। प्रॉफिट ग्रोथ की बात की जाए तो 60% का प्रॉफिट ग्रोथ रहा है लास्ट वन ईयर का, थ्री ईयर्स में 61.39% का है जो कि ख़राब नहीं माना जाएगा बिल्कुल भी, एंड फाइव ईयर्स में 30.84 का है जो कि बहुत बढ़िया है। वहीं रिटर्न ऑन इक्विटी भी देख सकते हैं 22.8% का रहा है एक साल का, थ्री ईयर्स का देखा जाए तो 18.72% का है एंड वहीं फाइव ईयर में 14.69% है। आर ओ सी की बात करें तो 23% की रही है एक सालों की एंड वहीं तीन सालों में 20.29%, फाइव ईयर्स में 17.24% की। कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी देख सकते हैं 6.23 का है, आइडियली तीन के ऊपर होना बेहद बेटर माना जाएगा। एंड वहीं सी एफ ओ बाय पैट इस रेशियो को भी देखा जाए फाइव ईयर्स का एवरेज तो 1.37 का है, तो यह भी अच्छी है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी के सी ए जी आर को भी देख लेते हैं कि एज ए इन्वेस्टर आपको कितना फ़ायदा हो सकता है इस कंपनी में अगर लॉन्ग टर्म निवेश करते हैं। तो इस कंपनी का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट रहा है दस सालों का 43% का, फाइव ईयर्स का 58%, थ्री ईयर्स में 108% एंड लास्ट वन ईयर में तो कंपनी ने तकरीबन 250% की रिटर्न दे रखी है। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है और शानदार रिटर्न भी दे रही है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देख सकते हैं तो कंपनी के पास प्रमोटर्स की होल्डिंग है तकरीबन 65% से, एफ I ने 0.01% से होल्ड किया है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन डी आईज इसमें काफ़ी समय से eight to eight nine percent के बीच में होल्डिंग रखे हुए हैं। दोस्तों यह कंपनी 1989 में एस्टेब्लिश्ड हुई है। यह कंपनी जो है टायर बीड वायर की मैन्युफैक्चरिंग करती है और हाई कार्बन स्टील वायर की भी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसमें टायर बीड वायर जो मैन्युफैक्चरिंग करती है इसमें कंपनी का स्पेशलाइजेशन है, यानी कि कंपनी का मेन बिजनेस यही है, जिसका यूज़ सभी प्रकार के ऑटोमोबाइल टायर्स में होता है और इनके बड़े-बड़े कस्टमर भी हैं ऑटोमोबाइल टायर्स की मैन्युफैक्चरिंग जो करती हैं वो सारे क्लाइंट्स हैं। साथ ही कंपनी का जो हाई कार्बन स्टील वायर्स है वो भी अच्छे खासे कंस्ट्रक्शन और इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में यूज़ में आता है। दोस्तों यह कंपनी एशिया की लार्जेस्ट बीड वायर मैन्युफैक्चरर में से एक मानी जाती है। दोस्तों इस कंपनी का नाम है Rajratan Global वायर्स लिमिटेड। इनकी एक सब्सिडरी कंपनी भी है राजरतन थाईलैंड, जो कि थाईलैंड में एकमात्र बीड वायर मैन्युफैक्चरर है, जहां इनका 25% का मार्केट शेयर देखने को मिलता है।
और इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में कंपनी का 50 परसेंट का मार्केट शेयर है टायर बीड वायर के इस सेगमेंट में। जी हाँ फ्रेंड्स, और कंपनी की क्लाइंट लिस्ट में देख सकते हो आप कई टायर मैन्युफैक्चरर शामिल हैं जो कि इंडिया के दिग्गज मैन्युफैक्चरर हैं टायर्स के, जिसमें अपोलो टायर्स है, ATG, Birla tyres, CEAT tyre, MRF and Balkrishna जैसी कंपनियां शामिल हैं। और वहीं थाईलैंड और इंटरनेशनल मार्केट में भी कुछ कंपनियां इनमें शामिल देखने को मिलती हैं। दोस्तों as per market cap Rajratan global wires एक छोटी कंपनी है जिसका मार्केट कैप है तकरीबन 2754 करोड़ का। एट प्रेजेंट जो प्राइस चल रहा है 542 का है। आपको शायद पता होगा कि कंपनी ने लास्ट मंथ में ही अपने शेयर्स को स्प्लिट किया था, जिसके कारण यह प्राइस पर देखने को मिल रहा है। अदरवाइज कंपनी का जो प्राइस था वो तकरीबन 2000 के ऊपर भी जा चुका था। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी ने एक शेयर के बदले पाँच शेयर दिया, जिसकी वजह से इनका प्राइस काफ़ी सस्ता देखने को मिल रहा है और एट प्रेजेंट 540 के तकरीबन ट्रेड कर रहा है। कंपनी का 52 वीक हाई 611 रुपीज़ का है एंड 52 वीक लो 152 रुपीज़ का है। इस स्टॉक के पी की बात करें तो 25 का देखने को मिलता है एंड वहीं इंडस्ट्री का पी 14 है, तो थोड़ा महंगा जरूर लगता है, लेकिन इनकी क्वालिटी एंड परफॉर्मेंस के साथ यह मायने रखता है। डिविडेंड यील्ड भी देख सकते हैं 0.30% का है, यानी कंपनी ईयरली बेस पर कुछ ना कुछ डिविडेंड भी देती रहती है। कंपनी के पास एट प्रेजेंट कैश है 8.35 करोड़ का एंड इनकी टोटल एसेट्स वैल्यू है 562 करोड़ की। कंपनी के ऊपर डेप्ट भी है 188 करोड़ की। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो तकरीबन 0.70 का है, यानी कि बिलो वन है, तो ये भी बेटर है। ओवरऑल रिजर्व की बात करें तो कंपनी के पास एट प्रेजेंट 257 करोड़ का रिजर्व भी मौजूद है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी के सारे फाइनेंशियल एस्पेक्ट हमने देखे तो कंपनी की सेल्स, फाइनेंशियल्स, ये सारी डेटा ठीक ठाक देखने को मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, और कंपनी का बिजनेस ये भी बेहतरीन है, इसे ख़राब नहीं माना जाएगा। दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि इस कंपनी में निवेश करना बुरा नहीं हो सकता। जी हाँ फ्रेंड्स, एक अच्छे बिजनेस में कंपनी ऑपरेट कर रही है और वहीं मार्केट शेयर की बात करें तो कंपनी का 50% का मार्केट शेयर अकेले का ही देखने को मिलता है। और प्लस पॉइंट ये है इस बिजनेस का कि दोस्तों इनके बिजनेस सेगमेंट में न्यू कंपनियों के लिए काफ़ी ज़्यादा एंट्री बैरियर्स देखने को मिलता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये भी इस कंपनी के लिए प्लस पॉइंट है। टायर बीड वायर्स इस सेगमेंट में किसी को भी नई कंपनी को एंटर करना काफ़ी मुश्किल वाला काम है, जो कि एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है जिसके लिए अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है। ऑलरेडी जो टायर मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इस इसका प्लस पॉइंट इस कंपनी को मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई हो और मुझे लगता है कि Rajratan Global वायर्स इस कंपनी में आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के जरिए निवेश करके चल सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी का धंधा, मार्केट शेयर सब कुछ अच्छा है। जिस तरह से ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में बूस्ट आएगा इस कंपनी के धंधे में और तेज़ी देखने को मिल सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक अच्छे प्राइस पर मौजूद है आफ्टर स्प्लिट। सो फ्रेंड्स, इस कंपनी में कुछ क्वांटिटी आप जरूर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के हिसाब से रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई हो। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ stock Market Hindi में इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर हिट कीजिए ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो सके। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।